नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद कार्तिक Nitya Classes पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं एक बार आपके लिए एक और खुशखबरी लेकर आया हूं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे थे कि बेसिक शिक्षा परिषद की उनहत्तर हज़ार सहायक जो अध्यापक भर्ती थी उसमें कुछ पद शेष रह गए थे, यानी कि जो पहले चरण में भर्ती हुई थी उसमें इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों को, पदों पर भर्ती हुई थी और जो बाकी शेष पद थे उसमें से ग्यारह सौ तैंतीस पद जो थे उनको वो रिक्त रह गए हैं, जो अनुसूचित जाति के पद थे, अनुसूचित जनजाति के जो योग्य अभ्यर्थी नहीं थे अनुसूचित जनजाति के, उनको खाली कर दिया गया है, यानी कि उनके स्थान पर किसी दूसरे को जगह नहीं दी गई है। अब उसमें क्या है कि जो उनहत्तर हज़ार भर्ती थी, उनहत्तर हज़ार में से इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पर तो भर्ती हो चुकी है। अब ग्यारह सौ तैंतीस पद जो इसमें जनजाति के हैं उनको अलग कर दिया करके जो बचते हैं छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे पद, उन पदों पर जो भर्ती रह गई थी उनको दिसंबर के पहले सप्ताह में नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, यानी कि उसकी जो कार्यवाही है वो तेज हो चुकी है, यानी कि दिसंबर के पहले सप्ताह में आप देख रहे हैं ये मोटी-मोटी हेडलाइन ऊपर लिखी हुई है। छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे शिक्षकों को दिसंबर के पहले सप्ताह में नियुक्ति पत्र मिलने वाला है, तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। और साथ में साथ में ये भी कहा है कि सीएम योगी लखनऊ में नियुक्ति पत्र देंगे। जो कुछ नियुक्ति पत्र हैं उनको लखनऊ में जो सीएम योगी जी हैं, हमारे मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी हैं, वो राजधानी लखनऊ में जो भी चयनित अभ्यर्थी होंगे उनको नियुक्ति पत्र देंगे। जो जिला स्तरीय हैं, जो जिला स्तरीय जितने भी जिलों के प्रभारी हैं, स्थानीय विधायक हैं और संसद हैं, उसके नियुक्ति पत्र वितरित करेंगे। उनको जो सन, जो नज़दीकी हैं उनको वो सांसद हैं, जिला प्रभारी हैं, स्थानीय विधायक हैं, वो इसमें नियुक्ति पत्र उनको वितरित करेंगे। और प्रदेश के विधान परिषद चुनाव की आचार संहिता के मद्देनजर बेसिक शिक्षा विभाग ने प्रदेश के मुख्यमंत्री, मुख्य निर्वाचन अधिकारी को चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति देने की अनुमति मांगी थी, यानी कि इस भर्ती के लिए कि भाई आचार संहिता ना लग जाए उसको देखते हुए, तो इसके लिए उन्होंने नियुक्ति पत्र मांग, नियुक्ति के लिए अनुमति मांगी थी और जिसको हरी झंडी दे दी गई है। यानी कि सीईओ ने विभाग को प्रधाना जो प्रार्थना पत्र है भारत निर्वाचन आयोग को भेजा गया था और उसको अनुमति मिल चुकी है। अब आप मैंने जो अभी बताया था वो यहाँ आप देख रहे होंगे, इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिल चुकी है। अनुसूचित जाति जनजाति के योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलने के कारण जो रिक्त पद रहे थे ग्यारह हजार ग्यारह सौ तैंतीस पद, जो रिक्त पद रहे थे 1133 पद, उनको छोड़कर जो शेष पद बचे हैं लगभग छत्तीस छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे पदों पर अब नियुक्ति होनी है। और सर्वोच्च न्यायालय ने जो सरकार की ओर से, सर्वोच्च न्यायालय के सरकार की ओर से निर्धारित कट ऑफ के आधार पर नियुक्ति देने के आदेश के बाद नवंबर के अंतिम सप्ताह में Counselling की प्रक्रिया शुरू होगी। यानी कि नवंबर माह में आपकी Counselling होगी और दिसंबर के पहले सप्ताह में, जैसा कि आप देख रहे हैं, तो दिसंबर के पहले सप्ताह में आपको नियुक्ति पत्र मिलेंगे। यानी कि ये तो बहुत बड़ी खुशखबरी आपके लिए हो गई है कि जो भी यहाँ पर आप नवंबर एंड जा रहा है, मुश्किल से क्या कितने दिन बचे हैं, तो Counselling के लिए भाई सब लोग अपने अपने बिल्कुल तैयार हो जाइए, अपने सर्टिफिकेट बिल्कुल तैयार कर लीजिए। जिन लोगों के तैयार नहीं है वो भी तैयार कर लीजिए, क्योंकि नवंबर तो ख़त्म होने वाला है और दिसंबर जाते जाते यानी कि 2020 जाते जाते आपको भर्ती का लेटर आपके हाथ में देता हुआ जाएगा। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है आपके लिए। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि ये जानकारी भी आपको अच्छी लगी होगी और मिलते हैं बहुत जल्द एक और वीडियो में। तब तक के लिए मैं विदा लेता हूँ विनोद कार्तिक आपसे। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आती है, हमारे अपडेट पसंद आते हैं, तो हमारे जो चैनल है Nitya Classes उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि समय समय पर हम आपको जो भी अपडेट आता रहेगा उसको अपडेट को हम आप लोगों को देते रहेंगे। तो मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।